अज यसी गल करांगे ओबच्चे नी जड़े के केनेडा जाके स्टेडी करना चांदे हन ते जड़े उनने आम क्वेश्चन होंदे हैं जिनननों उसी फ्रिक्वेंट्ली आक्स क्वेश्चन भी करने हैं मैं तोड़ा अपना संदीब सेट ते अज सार्डिनाल ने बेसा स्टेडी नेक्स्ट ग्लोबल एजुकेशन कंसल्टेंट ते जड़े के बच्चे नूँ एच अनना पानगे के बार जाके किससा पड़ाई करनी है या उननने ते जड़े क्वेश्चन जवन दे जो आप है ते अड्मिशन लेके देंदे विच्वी मदद कर दी है बार दे देशा में ते बाद दे विच्वाइल लगाके वीजा लेंदे विच्वी हैल्फुल होंदी है अब इस सब जिससां के आम तो पता ही है बच्चे ने कुछ क्वेश्चन होंदे है जिनना वारे उननों है एक को डियालाई मतलब डेजिगनेटेड लर्निंग इस्टिटूट डियाला एक कॉलेज या स्कूल है जिन्हों कैनेड़ी प्रोविंचियल या टेरिटोरियल गवर्मेंट इप्रूव कर दिया इंटरनेशनल स्टुडेंट्स नों अलाव करके पड़ाम देली चिक थोड़ा या बेसरा चाहना पहो कि केनेडियन एज्यूकेशन स्ट्चचर की यह किस्टाम अगट करदा है देखो चेनेडियन एज्यूकीशन स्टचर नो आप दो तरिके नाई देख देख देया है पहले प्राइवेट कॉलेज या जिन्हों पॉस्सेकंट्री मिशन क्राइटीरिया है चाहे हो परसेंटेज अफ मार्क नो लेके है सब्जेक्स नो लेके या इंग्लिश या फ्रेंच लेंग्वेज दे स्कूर्स नो लेके ठीक है जी तो दूसरा तरीका है देखन दा के केनेडिन एजुकेशन श्रक्ते वेच पढ़ाई किस तरीक के ना दिप्लोमा जो चर्टिफिकेट और इंट्व अ मास्टे डिग्री चीक है जी तो एदेविच की हुनदा कैनेड़ा देविच दिर इस एक्रेडिट बेस सिस्टम देविच टूडेंट्स जो भी कोर्सीज पढ़ देया ओधे च्रेडिट्स एंगर देविच व्क्रेडिट् ग्रेजुए डिप्लोमा कीता है और वांट सुग इदमिशन इंटो अ मास्टर्स प्रोग्राम देविच जो क्रेडिट्स ओने अपने सर्टिफिकेट या डिप्लोमा प्रोग्राम देविच अर्ण कीते हैं जेड़े कोर्सी ओने पड़े है जेड़े अगले इंस्टीट्यू एक्सेप्ट कर देने ओधे उनों वेवर्स मिल देया थे बेसिकली सब्सक्राइब कीता है तो अपने क्रेडिट्स एक्सेप्ट करवाके रिमेनिंग टू येर्स दे विच अपनी बैचलर्स डिगरी का कम्प्लीट कर सबूँ चीक है जी वे सब नॉर्मल दिखे जना है कि अपना आम जस्ता करजगलना करते हैं जी बार जाके पढ़ना बच्चे नो बड़ा कॉस्टी पेंदा है तो रहते चालना पाऊगे और ये चीज़ ज़िए तो ड़ड़ा जोआब होएगा ए बच्चे ने पेरेंट्स टी काफी दाना है तो लो हो जाएगा येस के 4,000 Canadian dollars and this cost of education it varies from college to university ठीक है जी या program to program पर students low-cost universities दे विच भी admission ले सकते हैं कुछ private institutions दे जो जिनना दी cost, annual cost of education start from 6,000 Canadian dollars even public and ranked universities दे विच कुछ master's program में जड़े 6,000 Canadian dollars तो शुरू हो जानते हैं अच्छा जी whereas the cost of education goes higher up to 40,000 Canadian dollars this is the average 16,000 to 24,000 Canadian dollars चीक है जी अपर फ्र्स पार्स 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 इस टुशन पीस जड़ा second part है that is the living expenses क्योंकि जदो भी किसी student ने जाना है केडी जगाते जाना है उस जगाते विच उदे अपने expenses है जिवे accommodation या groceries या transportation जदो भी student जाना है ते अपार्ट फ्रम दिस ओ लिविंग कॉस्ट नो अपने काउंट करके चलता है कि उस particular location ते यह पर्टिकुलर सिटी ते living cost की है जिक है जिन ना वड़ा सिटी होएगा उन नहीं होते living cost accommodation cost mostly महेंगी रहेगी जिकेंजी अविश्ब थोड़ा चाहना पाओ किजड़े बच्चे पढ़ाई कर दे उस तो बाद फीर रुड़ा तो थोड़ा दुसको संब की है actually key जो प्रॉपपमिट बेसिकली students दे दो तरीके दी कोरीज हुं दिया है सब तो पहले जडी क्वेरी है ओ ये उंदी है कि students जदों पढ़ाही कर रहे हैं ओ किन्नी देर काम कर सकते हैं ठीक है जी How much time are they allowed in a week So basically students जो पढ़ाही कर रहे हैं They are allowed to work for 20 hours per week ठीक है जी जे होना दी कोई breaks है चाहे हो summer break है, winter break है, spring break है ओ दे विच While they are continuing their education It is a time when students basically earn to save some money for their future education as well ठीक है जी जो second point अपा कहरे सेगे, that is a post graduate work permit जी ओ दे बिच की होना है, that students जो अपनी पढ़ाही complete कर लनदा जी ते ओ दे उस तो बाद हो apply कर सगदा, post graduate work permit दे ली ठीक है जी अपनी अपनी अप्रूफ लिस्ट है ठीक है जी जिन जे ओ की post graduate work permit ली अप्रूफ कीते है For example, कोई particular college है जी ओधे कुछ limited course ही post graduate work permit ली लीजिबल होनगे, सारे नहीं होनगे अच्छा जी कई काफी जड़े top rank या अच्छे reputed college ही, और नहीं सारे courses ही लीजिबल होनगे ठीक है जी So the student should check के whether ओ जड़ा particular course ही जड़े वे चो admission लेके पड़ाई करन जा रहे है वो post graduate work permit लीजिबल है या नहीं दूसरी चीज जड़ी आदे विच देखन वाली हुंदी है पोस्ट ग्रेजवेट वर्क पर्मिट दे डिवरेशन किनी उन्हों मिलेगी शुड़ा या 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 बड़ा इक इंपर्टेंटर रहे जी This basically varies on the duration of the course इदा मतलब यह है के जे student ने अट मीनने तो एक साल दी डिवरेशन दे कोर्स देविच पढ़ाई कीती है तो उन्हों आठ मीनने तो एक साल तक दा पोस्ट ग्रेजवेट वर्क पर्मिट मिल सकता है ठीक है जी And if the student has studied for two years or more चाहे हो दो साल दा डिप्लोमा कीता है तिन साल दा डवांस डिप्लोमा कीता है या चार साल दी बैचलर डिगरी कीती है Then the student is eligible for a three years postgraduate work permit Postgraduate work permit देखन वाली है कि postgraduate work permit दिखन वाली है कि postgraduate work permit The student should be an international student studying into a full-time course in Canada But due to COVID-19 Recent exemption has been given by the Canadian High Commission हुन केनडा ने ओनलाइन स्टेडीज दी एक्जेंप्शन एक्सेंड करती है अब तिल ऑगस्ट टो थाउजन अन ट्वेटी टू अच्छा जी अधा मतलब है कि जे स्टुडेंट्स ओनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं चाहे हो ऑन्शोर है चाहे ओफ्शोर है ठीक है जे ओनलाइ पढ़ाई कर रहे है दी एललाइ इसिटूट दे विच पढ़ाई कर रहे है ताह भी यो पोस्ट ग्रेजुट वर्क परमिट ली इलिजिबल है ठीक है जी तुडेंट्स नीड नाट वरी इवन इवन इफ दे आर स्टेडिंग ओनलाइन और दे आव तो रिजिस्टर पर क्ल सारे बिज सामने आंसर दे के कोई जोनलाण कोशिश एगा तुषिछ साड़ेन इस चैनल नों सब्सक्राइब करो तो सचेच नवर अटाय तो टाइम्-टूटाइम आपडिशं दे सकिये तो उन्नों साड़े हूर काफी वीडियोगी सीरीज मिलेगी जिने तो अनु कह तो बाद ये ओं बच्चे नी हेल्फूल होएगा जिड़े के इंडिया चो बच्चे जान दे है इससा के तो नो पता ही है अपने एजुकेशन सिस्टम दे विच तिन साल दी ग्रेजुशन होंदी है चार साल दी ग्रेजुशन नहीं होंदी एदे बारे भी ऐसे एक वीडियो प्रेजिड करांगे ठीके जी थैंक यू बेर मच्च नस तो